Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज की जो वीडियो है वो स्पेशली मैंने उनके लिए बनाई है जो अपना salon रन कर रहे हैं या जो बिगिनर्स हैं जिन्होंने अपना salon स्टार्ट किया है। तो मैं उनके लिए एक Thermo Face Mask का रिव्यू करने जा रही हूँ और उसका Demo भी करने जा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर Thermo Face Mask लिया है जो हमें इस तरह पाउडर फॉर्म में मिल जाता है और हमें यहाँ पर चाहिए एक फेस पैक एप्लीकेशन ब्रश। सबसे पहले हम अपने क्लाइंट के फेस को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं एंड क्लीन करने के बाद उनके फेस पर एक मास्क लेते हैं। सिंपल मास्क है ये, आपको ड्राई फॉर्म में मिल जाते हैं और ये मैंने मीशो से मंगाए थे और अच्छी खासी क्वांटिटी मिल गई थी बहुत ही कम प्राइस में। तो सबसे पहले हमने ये फेस मास्क इनके लगा दिया है और अब मैं इसको हल्की हल्का इस पर वाटर लगाऊँगी जिससे कि ये स्किन पे अच्छे से स्टे हो जाए यानी चिपक जाए। बहुत ही कम पानी लगा रही हूँ सिर्फ क्योंकि ये ड्राई फॉर्म में है इसलिए ये थोड़ा हटता है स्किन पर। तो इसको हल्का हल्का पानी लगाकर इसको जिस चिपका दूँगी जिससे कि जो हमारा Thermo Face Mask है वो ईजिली ईजिली अप्लाई हो जाए। तो एंड मैंने यहाँ पर Thermo Face Mask पाउडर ले लिया है। तकरीबन मैंने यहाँ पर दो चम्मच के बराबर पाउडर लिया है और इसको सिंपली हम वाटर के साथ ही मिक्स करते हैं। ध्यान हमें ये रखना होता है कि हमें वाटर मिक्स करते टाइम जल्दी ही हमें इसे मिक्स करना है जिससे कि ये हमारा जो पाउडर है इसकी जो फॉर्म है ये ज़्यादा जल्दी थिक ना हो जाए, क्योंकि ये बहुत जल्दी अप्लाई करना पड़ता है, अदरवाइज़ ये बहुत जल्दी थिक हो जाता है। तो देखिए मैं यहाँ पर पाउडर के अकॉर्डिंग यहाँ पे वाटर ले लूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो देखिए ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो गया था तो मैंने इसमें थोड़ा सा पाउडर और मिलाया था जिससे कि ईजिली अप्लाई हो जाए। एंड मिक्स करने के तुरंत बाद ही हमें यहाँ पर इसको अच्छे से फेस पर अप्लाई करना होता है। देखिए ये फेस मास्क हम क्यों लगाते हैं, ये Thermo Face Mask हम इसलिए लगाते हैं कि अगर जैसे किसी की बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस हैं फेस पर, रिंकल्स आ जाते हैं, लाफिंग लाइंस हैं, या फिर जो थर्टी फाइव प्लस जो एज की वुमेन्स होती हैं जिनके फेस पर बहुत ज़्यादा एजिंग साइंस दिखते हैं, तो उसकी स्किन को ये टाइट करता है और टाइट करने के साथ साथ तुरंत ही हमें ये ग्लो भी देता है। तो हम इस वाले Thermo Face Mask को स्किन टाइटनिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। बेस्ट फेस मास्क है ये, मार्केट में आपको डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स का मिल जाता है, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं अपने बजट के अकॉर्डिंग। और एंड देखिए यहाँ पर मैं किस तरह से इसको अप्लाई कर रही हूँ। आप इसको आइज़ पर भी लगा सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर आइज़ पर नहीं लगाया है, ये आइज़ पर भी लग जाता है और इसका कोई ऐसा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये Thermo Face Mask आपकी स्किन में तुरंत ही ग्लो भी देते हैं और आपकी स्किन को हाइड्रेट करते हैं और इसको जब हम लगाते हैं तो काफ़ी कूलिंग इफ़ेक्ट देता है ये। तो ये समर्स के अकॉर्डिंग तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन विंटर्स में ये थोड़ा सा ठंडा लगता है, तो ज़्यादा विंटर्स के लिए तो अप्रोप्रिएट है नहीं। ये नवंबर तक तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और बाकी का देखिए सबकी अपनी अपनी पसंद होती है कि कौन इसे कब यूज़ करते हैं, बट मैं आपको यही सजेशन दूंगी क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कूलिंग इफ़ेक्ट देता है, तो समर्स के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब देखिए मेरा यहाँ पर Thermo Face Mask अप्लाई हो गया है, ऑल ओवर फेस पर मैंने लगा लिया है। एंड इसको पूरे नेक पर नहीं लगाते हैं, फेस से लेकर सिर्फ चिन के नीचे तक पार्ट तक हम लगाते हैं इसको। और इसको हम 15 टू 20 मिनट छोड़ देते हैं इसको। जब ये बिल्कुल ही सूख जाता है तो देखिए ये इस तरह से मैंने यहाँ पर इसको देखा 15 मिनट बाद, तो ये काफ़ी अच्छा सा ड्राई हो गया था। तो इसको रिमूव करने का तरीका भी बहुत इजी है। तो देखिए हल्का हल्का आप सभी तरफ से हल्का हल्का इसको इस तरह से करेंगे तो ये चारों तरफ से खुल जाएगा। और उसके बाद आप इसको देखिए कितना ईजिली तरीके से निकाल सकते हैं और बहुत ही इजी है इसको अप्लाई करना। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर कर देना, जिससे कि वो भी इस वीडियो को देख सकें। और मेरे चैनल पर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियोस होती हैं, तो ये सभी के लिए ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे मास्क रिमूव कर दिया है। अब हम इनके फेस को क्लीन कर रहे हैं, जो भी एक्स्ट्रा जो भी पाउडर रह गया है या मास्क रह गया है, इसको लगाने के बाद बहुत ही कूलिंग इफेक्ट आता है स्किन पर और ये स्किन टाइटनिंग का काम करता है हमारी स्किन पर, हमारे रिंकल्स को और हमारे जितने भी एजिंग साइंस होते हैं उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस करने में हेल्प करता है। तो ये थी आज की हेल्पफुल वीडियो। यस, ये हेल्पफुल वीडियो ही है फॉर बिगिनर्स और उनके लिए जो अपना salon रन कर रहे हैं या उन्होंने अभी स्टार्ट किया है। तो इस तरह की वीडियो मेरे चैनल पे देखने को मिलती रहेंगी। एंड I know कि आप सभी को गिव अवे विनर अनाउंसमेंट का भी वेट हो रहा होगा, तो बहुत जल्दी जल्दी मैं अपने चैनल पर गिव अवे विनर की वीडियो लेकर आ रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि सीज़न चल रहा है, मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है वीडियो शूट करने के लिए। जो भी वर्क होता है क्लाइंट का या जो मैं स्टूडेंट को मेरे जो सीख रहे होते हैं, मैं उनको कुछ सिखा रही होती हूँ, तो वही वर्क मैं यहाँ पे शेयर कर देती हूँ।
तो पेशेंस रखिए, वीडियो आएगी और विनर भी अनाउंसमेंट होंगे और फाइव के पर न्यू गिव अवे भी आने वाला है। तो ऐसे ही मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहिए। आप सभी का प्यार मेरे चैनल पे ऐसे ही बना रहे। थैंक यू सो मच, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। सो वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Till then bye, take care.